HASEENA MAAN JAYEGI। Hindi movie समीक्षा। HASEENA MAAN JAYEGI 1968 में PRAKASH MEHRA द्वारा निर्देशित हिंदी film है। film में shashi kapoor, Babita, Ameeta और Johnny Walker हैं। Kalyanji Anandji द्वारा रचित film के संगीत में ऐसे गाने हैं जो काफी यादगार हैं, जिनमें Rafi-Lata की मधुर जोड़ी Bekhudi Mein Sanam सबसे लोकप्रिय है। film वर्ष 1968 के Box office collection में नौवें स्थान पर रही। film की शूटिंग अब बंद हो चुके रूप तारा स्टूडियो में ओ दिलबर जानिए गाने के साथ शुरू हुई। Babita द्वारा अभिनीत अर्चना अपने विधवा पिता के साथ एक नए शहर में चली जाती है। कॉलेज में उसकी मुलाकात राकेश से होती है, जिसका किरदार shashi kapoor ने निभाया है, जो उसके पिता के दोस्त का बेटा है, जो हमेशा उसे चिढ़ाता है। वह उसके बारे में प्रिंसिपल से शिकायत करना चाहती है, लेकिन गलती से वह कमल के बारे में शिकायत कर देती है, जिसका किरदार shashi kapoor ने निभाया है, जो बिल्कुल राकेश जैसा दिखता है। कमल एक अनाथ था और बहुत सभ्य व्यक्ति है। बाद में उसे अपनी गलती का एहसास होता है और कमल और अर्चना करीब आते हैं। लेकिन राकेश अर्चना से शादी करना चाहता है और हमेशा उनके बीच आने की कोशिश करता है। आखिरकार अर्चना कमल से शादी करने के लिए अपने पिता की सहमति लेती है। राकेश कमल का अपहरण करना चाहता है और उसके सामने अर्चना से शादी करना चाहता है, लेकिन उसके गुर्गे यह सोचकर उसका अपहरण कर लेते हैं कि वह कमल है। अर्चना और कमल शादी करते हैं और अपने पिता की संपत्ति पर अपने हनीमून का आनंद लेते हैं। जल्द ही युद्ध छिड़ जाता है और कमल को मोर्चे के लिए निकलना पड़ता है। उसे आश्चर्य हुआ कि राकेश भी उसी बटालियन में सेना में भर्ती हो गया। एक दिन जब वे दोनों अकेले होते हैं, राकेश कमल से लड़ना शुरू कर देता है और यह तब तक चलता रहता है जब तक उनमें से एक पानी के भीतर गायब नहीं हो जाता। बाद में बचा हुआ व्यक्ति अर्चना की संपत्ति में आता है और वे कुछ समय तक साथ रहते हैं। एक दिन कमल का वरिष्ठ अधिकारी कमल की मृत्यु की सूचना देने आता है। अर्चना भ्रमित हो जाती है क्योंकि उसका पति हर समय उसके साथ रहता है।
लेकिन उसके वरिष्ठ ने उसे बताया कि वह कमल को कहीं भी पहचान सकता है और कहता है कि कमल मर चुका है। वह उस आदमी की पहचान के बारे में निश्चित नहीं है जो उसके साथ रह रहा है। वह उसका कुछ परीक्षण करती है और निष्कर्ष निकालती है कि वह कमल नहीं है, लेकिन वह कहता है कि वह कमल है और वह इस डर से वापस आ गया कि उसने राकेश की हत्या कर दी है। अब उसे यकीन हो गया कि उसने राकेश को नहीं मारा क्योंकि वह युद्ध के मैदान में मारा गया था। लेकिन किसी ने उस पर विश्वास नहीं किया और उसे गिरफ्तार कर लिया गया। उसे धोखाधड़ी और बलात्कार के लिए 10 साल की जेल की सजा सुनाई जाने वाली है। तभी असली राकेश सामने आता है और गवाही देता है कि वह असली राकेश है। सब कुछ तय हो गया। कमल और अर्चना ने खुशी खुशी सुलह कर ली और राकेश को उसके पिछले गलत कामों के लिए माफ कर दिया। बाद में कमल ने अर्चना को बताया कि वह खुद को कमल साबित करने के परीक्षणों में असफल रहा क्योंकि वह राकेश की हत्या के डर में रहता था।